मध्य Nagpur के ऐतिहासिक इतवारी सराफा बाजार इन दिनों विकास कार्य की लेट लतीफी का परिणाम भुगत रहा है। त्योहारी सीजन शुरू हो गया है। कोरोना काल की भयंकर मंदी के बाद अब फिर से बाजारों में रौनक लौटी है, लेकिन सराफा बाजार में अधूरा सीमेंट रोड जहां महीनों से हादसे का कारण बना हुआ है, वहीं इस रोड के व्यापारियों का व्यवसाय भी चौपट हो रहा है।
इतवारी के सराफा बाजार परिसर में ठेकेदार एक साइड का रोड बनाकर गायब हो गया है और रोड व दुकानों के बीच आई ब्लॉक्स वाली जगह का एक डेढ़ फीट गहरा गड्ढा छोड़ गया है। लोग दुकानों में जाने के लिए परेशान हो रहे हैं तो वे दूसरे परिसर के बाजारों में जा रहे हैं। इससे व्यापारियों का त्योहारी व्यवसाय चौपट हो रहा है। अधूरे कार्य के चलते राहगीर व वाहन चालक रोड दुर्घटना का शिकार भी हो रहे हैं। इस रोड को तेज गति से पूरा करने की मांग व्यापारियों ने मनपा प्रशासन से की। यहाँ ठेकेदार कब आता है और कब काम कर लापता हो जाता है पता ही नहीं चलता। उल्लेखनीय है कि सराफा बाजार से आने जाने वाले वाहन चालकों के लिए एकमात्र यही रोड है। अगर मस्का साथ किराना ओली, रेशम ओली, अनाज बाजार जैसे व्यस्ततम बाजार परिसरों से खरीदारी कर कोई लौट रहा है तो उसे सराफा बाजार के मार्ग से होते हुए तांगा स्टैंड से आगे जाना होता है। मध्य Nagpur और दक्षिण Nagpur को भी यही मार्ग जोड़ता है। किराना ओली, अनाज बाजार में रोजाना सैकड़ों ग्राहक आते हैं, जिन्हें इसी मार्ग से आना जाना होता है। विगत अनेक महीनों से इस मार्ग के सीमेंटीकरण के कारण यहाँ अव्यवस्था फैली हुई है, जिससे दुकानदार व ग्राहक त्रस्त हो चुके हैं।